तेलंगणा प्रजलन दरीकी ना अभिनंदनुलू तेलंगणा की गवर्नर तमिल साइस संदर राजन जी केंद्रिय मंत्रिमंडल के मेरे सहयोगी नितिन गड़करी जी जी किशन डेडी जी बाई संजय जी अन्य महानुभाव और तेलंगणा के मेरे भाई और बेहनों हाल ही में तेलंगणा ने अपनी स्थापना की नव वर्ष फूरे किये हैं तेलंगणा राज भले ही नया हो लेकिन भारत के इतिहास में तेलंगणा का कॉंटिबिशन यहां के लोगों का योगदान हमेशा बहुत बढ़ा रहा है तेलुकू लोगों के सामर्थ ने हमेशा भारत के सामर्थ को बढ़ाया है इसलिए आज जब भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी एकोनोमिक पावर बना है तो उसमें भी तेलंगणा के लोगों को मिका है और ऐसे में आज जब पुरी दुनिया भारत में इन्वेस्टमेंट के लिए आगे आ रही है विश्चित भारत को लेकर इतना उत्सा है तब तेलंगणा के सामने अवसर ही अवसर है साथियों आज का नया भारत युवा भारत है बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ भारत है 21 वी सदी के इस तीसरे दशक में हमारे पास एक गोल्डन पिरियड आया है हमें इस गोल्डन पिरियड के हर सेकेंड का पूरा इस्तमाल करना है देश का कोई भी कोना तेज विकास की किसी भी संभावना में पीछे नहीं रहना चाहिए इनी संभावनाओं को बल देने के लिए बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने तेलंगना के विकास पर यहां की कनेक्टिविटी पर विशेज ध्यान दिया है इसी कड़ी में आतेलंगना की कनेक्टिविटी और मैनिफेक्टिरिंग से जुड़े छे हजार करोड रुपे के प्रोजेक्स का सलान्यास किया गया है इन सभी प्रोजेक्स के लिए बैतलेंगना की जनता को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ साथियों नए लक्ष हो तो नए रास्ते भी बनाने पड़ते हैं भारत का तेजविकास पुराने इंफ्रास्तेक्टर के बल पर संभव नहीं था आने जाने में अगर जादा टाइम बेस्ट होगा लॉजिस्टिक्स अगर मेंगा होगा तो बिजनेस को भी नुकसान होता है और लोगों को भी परिशानी होती है इसलिए ही हमारी सरकार पहले से कहीं अधीक स्पीड और स्केल पर काम कर रही है आज हर प्रकार के इंफ्रास्तेक्टर के लिए पहले से कई गुना तेजी से काम हो रहा है आज पूरे देश में हाइवे, एक्स्प्रेस वे, इकोनामिक कोरिडोर, इंडिस्ट्रियल कोरिडोर एक जाल बिचा रहा है तू लेन के हाइवे, फोर लेन में और फोर लेन के हाइवे, सिक्स लेन में बढ़ले जा रहा है नव साल पहले जहां तेलंगणा का नेश्टलन हाईवे नेटवर्क डाई हजार किलोमेटर का था आज ये बढ़कर पाँच हजार किलोमेटर हो चुका है आज तेलंगणा में पच्ची सो किलोमेटर की नेश्टलन हाईवे परियोजना है निर्मान के अलग-अलग फेशिस में है भारत माला परियोजना के तहट जो दरजनों कोरिडोर्स देश में बन रहे हैं उनमें से अनेक तेलंगनासे होकर के गुजरते हैं हैदराबाद इंदोर एकोनोमिक कोरिडोर सूरत चिन्नाई एकोनोमिक कोरिडोर हैदराबाद पणजी एकोनोमिक कोरिडोर हैदराबाद विजागापट्रम इंटर कोरिडोर ऐसे कितने ही उदारण हमारे सामने है एक प्रकार से तेलंगना आस पडोस के एकोनोमिक सेंटर्स क जोड रहा है आर्थिक गतिवितियों का हब बन रहा है साथियों आज नागपूर विजयवाड़ा कोरिडोर के मंचेरियल से वारंगल सेक्षन का भी सिलान्यास हुआ है ये तेलंगना को महाराष्ट्र और आंद्रप्रदेश से आधुनिक कनेक्टिविटी देता है इससे मंचेरियल और वारंगल के बीच की दूरी बहुत कम हो जाएगी और ट्रैफिक जाम की समसाय भी कमी आएगी ये विशेश रुप से उनी एरियास से गुजरता है जहां विकास का भाव था जहां अमारे ट्राइबल कम्यूनिटी के बहन भाई बड़ी संख्या में रहते हैं ये कॉरिडोर मल्टी मोडल करेक्टिवीटी के वीजन को भी मज़ूति देगा करिम नगर वारंगल सेक्चन के फोर लें में बदलने से हाइदराबाद वारंगल इंडिस्टियल कोरिडोर काकतियां मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क और वारंगल एसीजेड की कनेक्टिविटी भी ससकता होगी साथियों भारत सरकार आज तेलंगणा में जो कनेक्टिविटी बढ़ा रही है उसका लाब तेलंगणा के इंडिस्ट्री को हो रहा है यहां के टूरिजम को हो रहा है तेलंगणा में जो अनेक हरिटीज सेंटर से आस्था के सान है वहाँ आना जाना बहुर अधिक सुविदाजनक हो रहा है यहाँ जो agriculture से जुड़े उद्योग है करिम नगर की granite industry है उसे भी भारत सरकार के इन प्रयासों से मदद मिल रही है यानि किसान हो या फिर समिक, student हो या professional सभी को इसका लाप हो रहा है इसे युवाओं को उनके घर के पास रोजगार के स्वरोजगार के नए अवसर भी मिल रहे है साथियों युवाओं के लिए रोजगार का एक और बड़ा माध्यम देश में manufacturing sector बन रहा है making इंडिया अभ्यान बन रहा है हमने देश में manufacturing को प्रोज़ाइट करने के लिए PLI योजरा शुरू किया है यानि जो ज़्यादा manufacturing कर रहा है उसे भारत सरकार से विशेस मदद मिल रही है इसके तहट पचाम यहां तेलंगरा में लगे है आप जानते हैं कि भारत देश वर्ट defense export में नया record बनाया है भारत का defense export 900 पहले 1000 रुपिये से 1000 करोड से भी कम था आज यह 16,000 करोड रुपिये पार कर चुका है इसका लाब हैदराबास सीथ भारत dynamics limited को भी हो रहा है साथियों आज भारती रेल भी manufacturing के मामले में नय record नय पढ़ाव तै कर रही है इन दिनों मेडिन इंडिया वंदे भारत ट्रेनों की बहुत चर्था है बिटे बर्सों में भारती रेल ने हजारों अधुनिक कोच और लोकोमेटी बनाये है भारती रेलिवे के सकाय कल्प में अब काजी पेड़ भी मेकिन इंडिया के नई उर्जा के साथ जुड़ने जा रहा है अब यहां हर मैने दर्जनों वैगन बनेंगे इस एक शेत्र में रोजगार के नए अफसर बनेंगे यहां के हर परिवार को किसे ना किसी रूप में लाब होगा यही तो सबका साथ सबका विकास है विकास के इस मंत्र पर तेलंगना को हमें आगे बढ़ाना है एक बार फिर आप सभी को इस अनेक प्रकतिशिल काहरकमों के लिए आयोजनों के लिए विकास के नई धारा के लिए मैं बहुत-बहुत बधाई देता हूँ बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ धन्यवाद धन्यवाद सिर्थ, आंक यू वेरी मच